क्या निशान्त बजाएंगी दिव्या के लिए बजर क्या टूट जाएगा निशान्त और मुस्कान का कनेक्शन बिग बॉस OTT में बड़े ट्विस्ट का एलान कर दिया गया है और जल्द ही दर्शकों को बड़ा ट्विस्ट देखने मिलेगा अब ऐसे में ये सवाल उठने लगा है कि क्या घर में कनेक्शन्स की अदला बदली होने वाली है दरसल दिव्या ने एक सवाल पूछकर निशान्त को धर्म संकट में डाल दिया दिव्या ने निशान्त से पूछा कि क्या अगर बजर बजाने का मौका मिलेगा तो वो दिव्या के लिए बजर बजाएंगे दिव्या ने निशांत को ताना भी मारा कि मुस्कान तुम्हारी कनेक्शन है लेकिन वो प्रतीक को चाती है और ये किसी से भी छिपा नहीं है जिस पर निशांत ने जो जवाब दिया वो काफी चौकाने वाला था निशांत ने कहा क्यों नहीं लेकिन वो मुसकान के साथ कुछ भी गलत नहीं करेंगे साथी निशांत ने ये भी कहा कि वो दिव्या को वचन नहीं दे रहे हैं कि वो उनके लिए बजर बजाएंगे लेकिन जैसी परिस्तिती उनके सामने आएगी वो उस हिसाब से फैसला लेंगे फिर भी वो मुस्कान के साथ दगाबाजी बिल्कुल नहीं करेंगे दिव्या ने निशान तक्षरा और मिलिन के सामने ये बाते कही और बताया कि जब से वो घर में आई है उनका कोई भी कनेक्शन नहीं है जिसके साथ भी उनका कनेक्शन बना है वो मजबूरी में बना है जैसे कि जिशान के साथ उनका कनेक्शन बना था लेकिन जिशान उनकी चॉइस नहीं थे उन्हें मजबूरी में जिशान के साथ connection बनाना पड़ा था और दिव्या ने ये भी कहा कि अगर मिलिन गावा और अक्षरा में से कोई बेघर होता है तो बचने वाले सदस्य के साथ उन्हें फिर एक बार मजबूरी वाला connection बनाना पड़ेगा लेकिन वो चाहती हैं कि वो अपनी इच्छा से connection बनाएं और घर में 2-3 हफ़ते में पहली बार ऐसा हुआ है कि वो अपनी मर्जी से connection बनाना चाहती है और निशान्त के साथ अब उनकी अच्छी bonding है इसलिए वो चाहती है कि निशान्त के साथ उनका connection बने दिव्या निशांत से जोर देकर ये पूछती रही कि क्या वो दिव्या के लिए बजर बजाएंगे क्योंकि दिव्या संडे कवार शुरू होने से पहले ही निशांत की तरफ से सियोरिटी चाहती है जिस पर निशांत ने कहा कि वो फिलाल कोई वादा नहीं कर सकते लेकिन वक्त आने पर वो जरूर कोई बड़ा फैंसला लेंगे क्योंकि गेम अब निरनायक मोड पर पहुँचने वाला है उन्होंने ये भी बताया कि अगर सुबह बिग बॉस बजर टास्क दे देते तो वो दिव्या के लिए बजर बजा देते क्योंकि निशानत और मुशकान के बीच सुबह मन मुटाफ चल रहा था और निशानत मुशकान को लेकर कुछ दिनों से परेशान भी नज़र आ रहे हैं बिग बॉस ओटीटी से जुड़ी इसी तरह की खबरें लगातार पाने के लिए आप जुड़े रहे हमारे चैनल से और अपनी प्रतिक्रिया कमेंट्स के जरीए हम तक जरूर पहुचाएं